नमस्ते गुरुजी।
नमस्ते डॉक्टर सत्यनारायण सर जी, नमस्ते सर।
भारत इतना विकास क्यों हो रहा है?
ओह ये परम प्रिय मित्र, हमारे अने अने अनंत आदरणीय डॉक्टर सत्यनारायण जी, आप तो हमेशा ज्ञान की बात करते हैं। आज भारत की छवि पूरे विश्व में सूर्य की तरह चमकदार दिख रहा है, चमक रहा है, चाँद की तरह शीतल हो रहा है। यहाँ के लोग चाँद पर भी अपने यान भेज रहे हैं, सूर्य पर भी अपने ग्रहों को समझने के लिए अपने यान भेज रहे हैं। प्यारे दोस्तों, इसका एक ही कारण है कि जो ब्रह्मांड का बुनियाद है सत्य पर टिका हुआ है। यहाँ के जो लोग हैं वो चरित्रवान है, विचारवान है, बुद्धिमान है, देशभक्त है, अपने देश से प्यार करते हैं, अपने भारत माता से प्यार करते हैं, अपने भारत के जो 1.4 बिलियन पीपल हैं, बिना किसी पक्षपात के जाति, धर्म, मजहब, क्षेत्र का भेदभाव किए हुए वो देश के लिए, देशवासियों के लिए दिन रात अपने ज़िंदगी की धुनी लगा रहे हैं, जल रहे हैं। इसीलिए देश तरक्की के रास्ते पर है। आप ही उदाहरण है। आपने कितनी कुर्बानी की अपने चार बच्चों को डॉक्टरी लाइन में भेजने के लिए, हर तरह की मुसीबतों से, गरीबी के जंजीरों को तोड़ते हुए आप एक प्रतिष्ठित परिवार हो गए हैं, जहाँ की चार डॉक्टर्स हैं, कुछ अमेरिका में है तो कुछ हिंदुस्तान में है। इसी तरह देश का जो संचालन करने वाला है, देश का जो कर्ता धर्ता होता है, अगर वो भीष्म की तरह प्रतिज्ञा लेता है कि जब तक मैं जिंदा रहूँगा आजीवन ब्रह्मचर्य रहूँगा, अगर वो ये शपथ लेता है कि ये भारत भूमि, जब तक मैं जिंदा हूँ, सांस के अंतिम क्षण तक देश के लिए सुभाष बोस, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद की तरह कुर्बानी देता रहूँगा, जब तक देश की सारी मुसीबतों का समाधान नहीं खोज लूँगा, मैं कभी भी चैन से सांस नहीं लूँगा। सौगंध मुझे इस मिट्टी की, न देश को बिकने दूँगा, न देश को झुकने दूँगा, न देश को गरीबी, भूखमरी, फकीरी की जंजालों में सदा के लिए रहने दूँगा। मैं हर कुर्बानी करूँगा। सत्यमेव जयते। इसीलिए भारत का विकास हो रहा है। और जब देश का ऐसा नेता, कुछ लोग तो स्वतः उस लाइन में चले जाएँगे, आपकी तरह लोग। जैसे कल उदाहरण दिया, <coughs> जब मैं गया था आधार कार्ड में, तो वहाँ की बहन उसी प्रेरणा से प्रेरित थी।
सच्चे रास्ते पर चलते हुए लोगों की सेवा दे रही है। हर जगह देखिए सड़क, बिजली, पानी आ रहा है। हर जगह देखिए रोजगार के लिए नए नए फंड चलाए जा रहे हैं। हर जगह देखिए वैज्ञानिकों को सम्मानित किया जा रहा है। हर जगह देखिए भ्रष्टाचारियों पर सीबीआई और ईडी का छापा पड़ रहा है। क्योंकि यहाँ जो हमारा नस्ल है ना, चोरों का, गद्दारों का, बसमा शैतानों का, देश को लूटने वालों का, देश को बेचने वालों का, देश में साजिश करने वालों को, पशु प्रवृत्ति से जो स्वार्थी हमारे राजनीतिक दल हैं, यही सबसे बड़े खतरनाक है। वंशवादी, जातिवादी, क्षेत्रवादी राजनीति। उदाहरण देता हूँ, नेहरू, गांधी, अंग्रेज़ों का चमचा, अंग्रेज़ों का गुलाम, सुभाष बोस से लड़ने के लिए उतरने को तैयार था। सुभाष के खिलाफ हिंदुस्तानियों को अंग्रेजी सेना में सम्मिलित कर रहा था। और नेहरू बोला था, अगर सुभाष भारत की धरती पर पहुंच गया तो तलवार से सुभाष का कलम कत्ल कर देगा। ये नेहरू का स्टेटमेंट है, क्योंकि वो अंग्रेज का चमचा था। आज बदल गया है। आज हिंदुस्तान के नेता सुभाष बोस को प्रथम पंथ प्रधानमंत्री मानते हैं कि जब आज़ाद हिंद फौज की स्थापना हुई थी तो नेताजी सुभाष बोस को बहुत देशों से मान्यता मिल गई थी और अपने आप को डिक्लेयर कर दिए थे कि भारत का प्रथम प्रथम प्रधानमंत्री। आज देखिए इंडिया गेट पर सुभाष बोस का जॉर्ज फाइव को हटा के मूर्ति लगाई गई है। ये ईमानदारी है, अपने लोगों के लिए सम्मान है, देशवासियों के लिए सम्मान है, उन कुर्बानी देने वालों महापुरुषों के लिए सम्मान है। आज का समाज सत्य की तरफ बढ़ रहा है, देशभक्ति की तरफ बढ़ रहा है, विश्वास की तरफ बढ़ रहा है। नफरत, नाराजगी, जाति, धर्म, क्षेत्रवाद से दूर चला जा रहा है, जिसकी स्थापना हमारे संविधानों में बाबा अंबेडकर ने लिखा था, there shall be no discrimination on the basis of caste, creed, race, religion. लेकिन ये जो वंशवादी, नेहरू खानदान, मुलायमवादी, मुलायम खानदान, लल्लूवादी, लल्लू खानदान, यहाँ तेलंगाना का ये केसीआर का खानदानी केटीआर, कविता, ये पंजाब, ये बंगाल का ममता, उसका भतीजा, ये लोग क्या किया है, राजनीति को देशभक्ति का एक अखाड़ा नहीं है, ये वंश भक्ति का, परिवार भक्ति का खजाना है, ये धंधा है। क्या है सर? ये एक बिजनेस है। जैसे टाटा एंड सन्स कंपनी है, महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी है, ये सारे जो दुष्ट हैं पब्लिक को गुमराह करके, केजरीवाल का कंपनी तो सबसे आगे है भाई, कट्टर ईमानदार, कट्टर साला देश का सबसे बड़ा बेईमान चोर। इसीलिए देश सुधर रहा है, क्योंकि यहाँ का जो नेता है ना, उसका नाम है वीरेंद्र, उसका नाम है नरेंद्र, उसका नाम है सुभाष, उसका नाम है विवेक, उसका नाम है विचार, उसका नाम है देश।
सौगंध मुझे इस मिट्टी की। हे भारत माता, न तुम्हें मैं बिचिन बिकने दूँगा, न तुम्हें तुम्हें लूटने दूँगा, न तुम्हें जंजीरों में जकड़ने दूँगा। सारे गद्दारों के खिलाफ सीबीआई रेडी का छापे पड़ रहे हैं और वो बाप बाप चिल्ला रहा है, क्योंकि हमारी भारत माता पे इतनी शक्ति है कि जब चोरों को भी मौका है का करोड़ों कमाने का, तो हमारे देशभक्त लोगों भी एक साथ आ जाएँगे तो उसकी भी आवश्यक होगी। उसको रोटी कपड़ा मकान की समस्या नहीं होगी। इसीलिए सब देश तरक्की कर रहा है। जब ईमानदार रहोगे ना तो केवल एक वंश नहीं, एक जाति नहीं, एक धर्म वाले नहीं, समूह का विकास होता है। इसीलिए तो बोलते हैं सर्वे भवन्ति सुखिनः।
सर्वे भवन्तु सुखिनः।
किसी एक जाति का नहीं, किसी एक धर्म का नहीं, इस क्षेत्र का नहीं, सबको रोजगार मिलना है। क्यों रिजर्वेशन? दूसरे भूखे मर जाएँगे क्या? सबके विकास की बात होती है, इसीलिए नारा है सबका साथ, बोलिए सबका विकास, सबका प्रयास, इसीलिए देश तरक्की कर रहा है।
सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास।